देखिए, ये आर्डर बिल्कुल गैर कानूनी है कई वजह से। पहली वजह तो ये है कि यही मसला इसी मस्जिद का हाई कोर्ट में बहस होकर जजमेंट रिजर्व है, जिसमें ये तय होना है कि ये मस्जिद चूँकि पंद्रह अगस्त सन सैंतालीस के पहले से यहाँ नमाज़ हो रही है, लिहाजा इसके ऊपर मुकदमा नहीं कायम हो सकता, जैसा कि उन्नीस सौ इक्यानवे का प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में ममानियत है। तो ये जब मसला वहाँ हाई कोर्ट में इसकी बहस हो चुकी है और फैसला महफूज है, तो सिविल जज साहब को क्या जल्दी पड़ी हुई थी कोई आर्डर कर दे। सिविल जज साहब के वहाँ की कार्रवाई भी हाई कोर्ट ने रोक रखी थी, पता नहीं कैसे उन्होंने उसको नज़रअंदाज करके और ये आर्डर सुना दिया। और फिर सिविल जज साहब का ट्रांसफ़र ड्यू है, कल वो चार्ज हैंड ओवर कर रहे हैं। कोई भी अदालत जब उसका ट्रांसफ़र हो जाता है तब फिर वो कोई आर्डर नहीं देती आमतौर से, लेकिन उन्होंने उसके बाद भी दे दिया। अब सवाल ये है कि ये जो उन्होंने आर्डर किया है खुदाई का या उसका सर्वे का, इसमें तो वो मान के चल रहे हैं कि जैसे कि इससे पहले कोई मंदिर था। अच्छा, मान लीजिए था भी, तो ये एक्ट क्या कहता है? एक्ट कहता है कि हर इबादत गाह की पंद्रह अगस्त सन सैंतालीस की पोजीशन को चेंज करने वाला कोई मुकदमा कोई अदालत नहीं सुनेगी। तो अदालत का अख्तियार ही नहीं है। और भी जब हाई कोर्ट में ये मामला अगर हाई कोर्ट से मान लीजिए तय हो जाए कि नहीं वो एक्ट इस पर अप्लाई नहीं करेगा, तब तो ये बात, हालांकि उसके बाद भी सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खुला है, लेकिन अभी तो हाई कोर्ट में ही मामला है। तो इन जज साहब को इतनी जल्दी क्या थी कि इसमें ये बगैर हाई कोर्ट के आर्डर का इंतज़ार किए हुए एक आर्डर दे देते। तो इस आर्डर को चूँकि ये गलत आर्डर है इसलिए इसको चैलेंज किया जाएगा। जो वकील साहब हमारे senior advocate Syed Farman Ali Naqvi Allahabad high court में बहस जिन्होंने की है, और वो कमेटी जो वहाँ की मुंतज़मा कमेटी उसके वकील हैं, उनसे मुंतज़मा कमेटी वालों की बात हो गई है, शायद वो लोग कल पहुँच जाएंगे आर्डर की नकल लेके। तो इसको आर्डर को चैलेंज किया जाएगा हाई कोर्ट में या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। चूँकि ये सिविल कोर्ट का आर्डर है, ट्रायल कोर्ट का, तो इसलिए इसका रिवीजन जो है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हो सकता है। तो अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में करना होगा तो वहाँ तैयारी वो करके वहाँ फाइल करेंगे, और अगर हाई कोर्ट में किसी तरह से मुमकिन हुआ तो हाई कोर्ट में करेंगे। बहरहाल ये आर्डर गलत है और इसको चैलेंज किया जाएगा और हमें उम्मीद है कि ये आर्डर सेटिस्फाइड हो जाएगा।